नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं राजस्थान चिकित्सा विभाग। तो एएनएम की ऑनलाइन चॉइसेज जो पोर्टल है वो ओपन हो चुका है। तो ऑनलाइन चॉइसेज ऑप्शन कैसे भरना है, कौन सा आप लोग चॉइस भरेंगे तो आप लोगों को गृह जिला मिलेगा, ये वीडियो बड़े गौर से देख लेना, बड़े ध्यान से कह रहा हूँ, शुरुआत में कह रहा हूँ, वीडियो की शुरुआत में ही कि इस वीडियो को पूरा सुन लेना। पूरा सुन लोगे तो हो सकता है कि आप नौकरी करते वक्त आपको ये वीडियो ध्यान में आए। जब आप लोग ज्वाइन कर लोगे इसी महीने में तो आप लोगों को मेरा ये वीडियो ध्यान है कि उनकी वजह से या RNS education news की वजह से आज मुझे घर के पास नौकरी मिल गई। तो ये वीडियो बड़ा खास रहने वाला है। देखिए, बातें ही हैं इसमें, सुनोगे काम आएगा तो शायद बेहतर रहेगा। बता दूंगा आज कैसे गृह जिला मिलेगा आप लोगों को, ये बहुत खास वीडियो है। कैसे भरना है, क्या करना है, कितनी चॉइस भरनी है, सब कुछ बता देता हूँ, ठीक है। तो बस शर्त यही है, वीडियो देखना है। अब देखिए, सबसे पहले तो आप लोगों को कुछ दिशा निर्देश मालूम होने चाहिए। अब जब आप लोग चॉइस भरने जा रही हैं, एएनएम बहनें ध्यान दें, तो आप लोग ये जो पेज मैं आप लोगों को पढ़ रहा हूँ, ये आदेश, ये दिशा निर्देश, ये आप लोग एक बार पढ़ लेना, ठीक है। आप लोग, मैं चाहूँगा सभी से कि जितनी भी एएनएम बहनें चयनित हैं वो ये आदेश हैं, दिशा निर्देश हैं, ये वाले जो मैं पढ़ के बता रहा हूँ, ये इनको आप भी पढ़ लीजिएगा। सबसे पहले आप लोगों को क्या चाहिए होगा, देखिए इसमें कोई डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायर्ड नहीं होगी, आप लोगों को जो रिक्वायर्ड होगी वो देखिए। सबसे पहले आप लोगों का वो मोबाइल नंबर होना चाहिए जो आप लोगों ने फॉर्म भरते वक्त लगाया था। सिफू की जो भर्ती का, एएनएम भर्ती का जब फॉर्म भरा था तो वो मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए। वो क्यों होना चाहिए? ओटीपी के लिए। अब जिसके पास वो मोबाइल नंबर नहीं है, वो सिम नहीं है, तो भाई राम रखवाड़ा, फिर आप लोग जो भी करो वो ओटीपी तो चाहिए होंगे आप लोगों को, है। अब कभी ये कमेंट कर दो कि मेरे पर तो वो नंबर बंद हो गया, गुम हो गया, तो ये बहाने हैं आप, आप लोगों की लापरवाही। वो नंबर चाहिए होगा, ओटीपी उस पर आएगा और उसके बाद आप लोगों को सारी चीज़ें करनी है। जैसे आप लोग लॉग इन कर लोगे Rajhealth portal पर, तो आप लोगों को एक इंटरफेस दिखाई देगा, मैं आपको आगे दिखाऊंगा। तो उसमें देखिए व्यक्तिगत डिटेल्स आप लोगों को दिखेंगी और उनमें कोई परिवर्तन आप लोग नहीं करेंगे, वो पहले से भरी हुई आएंगे उसमें कुछ चीज़ें। अभ्यर्थी को वर्तमान, आप लोगों का जिला बदल गया तो ये आप लोग निवास स्थान है ना, वो उसमें चेंज कर सकेंगे, ठीक है। तीसरी बात, ऐसी महिला अभ्यर्थी ध्यान दे जिनके पति यानी आपके हस्बैंड राजस्थान सरकार की नौकरी में हैं, टीचर हैं, पटवारी हैं, ग्राम सेवक हैं, चपरासी हैं, जो कुछ भी है, नर्सिंग ऑफिसर हैं, डॉक्टर हैं, कुछ भी भाई राजस्थान सरकार की सरकारी नौकरी में हैं, तो आप लोगों को क्या करना है वो सुनिए। अभ्यर्थी को पोर्टल पर पति के राजस्थान सरकार की नियमित सेवा में होने, सिफू की वर्तमान किसी नियमित भर्ती में चयनित होने की स्थिति में संबंधित विवरण भरने का विकल्प होगा। उक्त की पुष्टि नियंत्रण अधिकारी द्वारा कार्यग्रहण करवाते समय की जाएगी। गलत अथवा झूठी सूचना अंकित करने पर संबंधित आवेदक का पदस्थापन आदेश निरस्त करते हुए अनुशासनात्मक कार्रवाई प्रस्तावित की जाएगी। ऐसी अभ्यर्थी जिनके पति गवर्नमेंट जॉब में है, पहले से काम कर रहे हैं, या फिर मान लो आप एएनएम में सेलेक्ट हो गई, आपका जो पति है, आपकी शादी नहीं हुई है मान लो, या फिर आपका पति है वो मान लो जीएनएम में लग गया नर्सिंग ऑफिसर में, ठीक है, तो आप उसकी भी बता सकते हो। उससे क्या होगा कि आप लोग जो चाहेंगे वो आप लोगों को पोस्टिंग का palace मिल जाएगी, जगह मिल जाएगी। अब देखिए ये सबसे महत्वपूर्ण है चार नंबर का पॉइंट, नॉन टीएसपी एरिया में कम से कम 50 और टीएसपी एरिया में कम से कम 20 विकल्प भरने अनिवार्य हैं, जिसके पश्चात ही अभ्यर्थी द्वारा जो सूचना है उनको सबमिट किया जा सकेगा। देखिए नॉन टीएसपी, नॉन टीएसपी 50 भरने हैं। 50 कैसे भरने हैं? 50 जिले हैं जैसे अभी अब अपने, है ना, कितने हैं? 50। तो हर एक जिले से पहले आप लोग एक एक भर दीजिएगा, इस पर मैं बाद में बात करूंगा, उससे पहले देखिए अभ्यर्थी द्वारा एक बार सबमिट करने के पश्चात एडिट नहीं होगा, देख के भरे। अलवर जिले में कितने स्थान है वो सारे भर दो, देख लो कौन सा आपको पहले भरना है, घर से दूरी देख लो कितना दूर है, है ना। कभी बगैर देखे आंखों को बंद करके भर दो और फिर कहो ओहो ये तो घर से बीस दो सौ किलोमीटर दूर भरा गया, गलत भर दिया मैंने तो, ठीक है, फिर कोई बचाने नहीं आएगा क्योंकि एडिट नहीं होगा। अब देखिए पदस्थापन का स्थान आवंटन पूर्णतः रोस्टर कम मेरिट कम प्रस्तुत विकल्पों के आधार पर काउंसलिंग के माध्यम से किया जाएगा। अभ्यर्थी द्वारा अधिकतम विकल्प भरने के संबंध में कोई सीमा नहीं है, वह प्रदर्शित हो रही समस्त व्यक्तियों का विकल्प भी भर सकता है। चूँकि विकल्प के आधार पर पदस्थापन का आवंटन रोस्टर का मेरिट के अनुसार होगा, अतः अभ्यर्थी को अधिक से अधिक विकल्प भरने की सलाह दी जाती है। यदि अभ्यर्थी द्वारा भरे गए विकल्पों में से रोस्टर अनुसार कोई भी रिक्त स्थान उपलब्ध नहीं होता है तो ऐसी स्थिति में ऑनलाइन सिस्टम द्वारा शेष रहे रिक्त पदों पर रैंडम आधार पर आवंटन किया जाएगा। इसलिए अधिक अधिक जो विकल्प है, ऑप्शन आप लोग चॉइसेस करें, भरें उनको, ठीक है। अभ्यर्थी द्वारा निर्धारित अवधि में विकल्प प्रस्तुत नहीं करने पर यह माना जाएगा कि वह पदस्थापन हेतु विकल्प प्रस्तुत करने का इच्छुक नहीं, यानी कि जो नहीं भरेंगे ना ये ऑप्शन चॉइस, अगर आप मान लो नहीं भर पाते हैं किसी वजह से तो दिक्कत तो कोई नहीं है, लेकिन फिर आप लोग ये नहीं कहेंगे कि भाई मैं तो बांसवाड़ा का था, मेरे को डूंगरपुर क्यों भेज दिया, ये नहीं कह सकोगे आप लोग अगर नहीं भरते हो तो। नहीं भरने में कोई पहाड़ नहीं टूटने वाला, लेकिन बस टूटेगा आपके मन का तिलिस्म टूटेगा, क्योंकि आप लोग जो चाहेंगे ना वो स्थान आप लोगों को मिलेगा नहीं, आप लोगों को रैंडमली जो मिलेगा वो आपको फिर लेना होगा, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पर देखिए कैसे क्या होगा, Rajhealth की साइट पर जाना है, इस तरीके के इंटरफेस होगा, यहाँ पर आप लोगों को सेलेक्ट करना है या मोबाइल नंबर डालने हैं, कैप्चा कोड, ये कैप्चा कोड है वो यहाँ पर डालना है। उसके बाद सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ओटीपी आएगा, ओटीपी आप लोग डालेंगे इस तरीके से, जो सेलेक्ट वाला ऑप्शन है अपॉइंटमेंट फॉर द पोस्ट, वहाँ पर एएनएम ही सेलेक्ट हो रहा है, सेलेक्ट कर पाएंगे। उसके बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा, ठीक है। एएनएम सेलेक्ट कर लिया या मोबाइल नंबर भर दो अपना, यहाँ पर ये कैप्चा कोड भर दो, सेंड ओटीपी पे क्लिक कर दो। जैसे सेंड ओटीपी पे क्लिक करोगे ये इस तरीके के इंटरफेस आप लोगों के सामने आएगा। क्या आएगा? इस तरीके के इंटरफेस आएगा। पहला इंटरफेस आएगा कंप्लीटेड आएगा, उसमें आप लोगों की पर्सनल डिटेल्स है ना वो रहेंगी। जो पर्सनल डिटेल्स वाला कॉलम है स्टेप फर्स्ट, उसमें आप लोग क्या कर सकेंगे, आप लोगों का एड्रेस चेंज कर सकेंगे, बाकी किसी भी चेंज को आप लोग चेंज नहीं कर सकेंगे। एड्रेस फर्स्ट स्टेप आएगा जब Rajhealth portal पर ओटीपी डाल के आगे निकालोगे तो ये इस तरीके का आ जाएगा। उसके बाद आप लोगों को फिल प्रेफरेंस दो नंबर तक ही जाना है। किस तक जाना है? दो नंबर तक ही जाना है। पहले स्टेप में आप लोग एड्रेस चेंज कर सकते हो, सिर्फ और सिर्फ एड्रेस। दूसरे स्टेप में आप लोग प्रेफरेंस यानी कि चॉइस भर सकते हो, कौन सी जगह आप लोगों को नौकरी करने के लिए चाहिए, ठीक है। उसके बाद का आप लोगों को कुछ नहीं करना, ये बाद की चीज़ें हैं जब पोस्टिंग ऑर्डर आ जाएंगे। तीन, चार, पाँच और छः, ये छः जो चीज़ें हैं, चार जो हैं आप लोगों को बाद में करनी है। फिलहाल दो चीज़ों पर गौर करना है और दो में भी कौन सी करनी है, दूसरे नंबर की step two fill fill preference वाला, ये आप लोग देख लेंगे। उसके बाद देखिए कुछ और चीज़ें हैं इसमें, ठीक है, वो भी आप लोग भर देंगे। भरने के बाद आप आओ मेन काम की बात पर, ठीक है। वो जो पचास वाली जो चीज़ें हैं ना वो बता देता हूँ कैसे पास का स्थान मिलेगा। देखिए साथियों, जितनी भी एएनएम बहनें या उनके पति या उनके घर वाले जो भी इस वीडियो को वॉच कर रहे हैं वो सुने बड़े गौर से ध्यान मेरी बात को। देखिए पचास तो भरने अनिवार्य हैं आप लोगों को। क्या भरने हैं? पचास स्थान भरने हैं। अब वो पचास स्थान कहाँ कहाँ भरने हैं वो देखो। देखिए कैसे भरना है। जैसे मान लो आप लोगों का अलवर से, सबसे पहले आप लोग अलवर से हैं, ठीक है, पहले सबसे पहले आप लोग अलवर का एक भरो दो, कोई भी एक सब सेंटर भर दो। आप लोगों को खाली की डिटेल्स बताएगा। अलवर के जितने मान लो अलवर में दो सौ, दो सौ खाली है मान लो एएनएम के, दो सौ जगह खाली है एएनएम्स की, उसमें ब्लॉक है। अब उस ब्लॉक में मान लो कोई बहरोड ब्लॉक है, बहरोड ब्लॉक में मान लो चालीस सीटें खाली हैं एएनएम की, तो आपको चालीस दिखाएगा। तो आप सबसे पहले क्या करेंगी कि पहले नंबर पर अलवर की एक भरना जो आपके सबसे पास की हो, आप जिस गांव की हो वो अगर खाली है तो सबसे पहले अलवर में वो भर देना। उसके बाद क्या करना, उसी अलवर ज़िले की, उसी अलवर ज़िले की अगर दो सौ चालीस खाली है तो उसी अलवर ज़िले की दो सौ चालीस की चालीस भर देना। क्या उसी ज़िले की सारी की सारी भर देना। भर दी, मान लो अलवर की दो सौ चालीस खाली थी, दो सौ चालीस तुमने भर दी। अब उसके बाद देखो अलवर के पास वाला ज़िला कौन सा है, जैसे जयपुर है अलवर के पास में, ठीक है। फिर आप लोग जयपुर की चले जाओ, जयपुर में सारी भर दो, ठीक है। फिर मान लो उसके साथ देखते हो यार दौसा भी पास है अलवर की, ये भी ज़्यादा दूर नहीं है, मेरा तो जिला अलवर है। फिर दौसा की भर दो सारी। फिर क्या करोगे आप देखो कि यार करौली भी, भी पास में ही पड़ता है, तो आप लोग करौली की भर दो सारी, ठीक है। फिर देखो यार भरतपुर भी पास पड़ रहा है मेरे अलवर से, तो एक सौ तीस चालीस किलोमीटर दूर है, वहाँ तो डूंगरपुर तो बहुत ज़्यादा दूर पड़ जाएगा, या बाड़मेर जैसलमेर तो बहुत ज़्यादा दूर पड़ जाएगा। फिर आप लोग करौली भरतपुर के भर दो। तो ऐसे भरना है, सबसे पहले अपना ज़िला भरना है, अपने ज़िले के सारे भर दो। पचास खाली हैं जगह तो पचास भर दो, सौ है तो सौ भर दो, डेढ़ सौ है तो डेढ़ सौ भर दो, जब मिलेगी पास की। फिर क्या करना है, जो पचास स्थान इन्होंने बताए हैं, अब पचास स्थान दोस्तों देखिए मैं बता दूं, पहले अपने ज़िले के भर लेंगे, आसपास के भर लेना सारे, कितने भर लेना? अपने आसपास के सारे ज़िले, पहले अपना खुद के ज़िले के भर लेना, फिर अपने ज़िले के पास में ज़िला कौन सा, जैसे मान लो सीकर है किसी का ज़िला, अब सीकर के पहले आप लोग भर लो, जैसे सीकर में साठ जगह खाली है मान लो पूरे सीकर ज़िले में सब सेंटर एएनएम्स के लिए, तो सीकर में पहले आप लोग साठ भर दो सीकर के, फिर सीकर के पास देखो कि झुंझुनू पास में ही है सीकर के, तो फिर झुंझुनू में जैसे मान लो सत्तर खाली हैं तो झुंझुनू के सत्तर भर दिए। फिर देखो कि यार नागौर पास में है, ठीक है, सीकर के पास में जैसे चूरू भी पड़ जाता वैसे, जैसे चूरू पास में है सीकर के, तो आप लोग झुंझुनू भर दिया, सीकर भर दिया, फिर आप लोग चूरू भर दो। ऐसा नहीं है कि भाई साहब पहले तो सीकर के सारे भर दिए और फिर उसके बाद चले गए, अब अब अलवर के भर दूँ। तो अपने पास के ज़िलों को पहले भरना है। अगर पास नौकरी चाहिए, मेरी बात पर गौर करना, पहले अपने ज़िले के सारे भर दो खाली, और ये सारी चीज़ें करनी है कम से कम पाँच से सात ज़िलों में, पाँच से सात ज़िले जो आसपास के हैं उनके सारे भर दो। जितने भी मान लो किसी में बीस ही खाली सीटें दिखा रहा है, बीस ही खाली हैं भाई जगह मान लो किसी भी ज़िले में, तो उसकी बीस भर दो, लेकिन वो आपके पास का ज़िला हो। सबसे पहले लेना है अपना खुद का ज़िला, पास का ज़िला, फिर उसके पास के ज़िले, ऐसे करना है। अपना ये ज़िला हो गया, अब ये आपके पास के ज़िले हैं, इनके सारी भर दो। फिर क्या करना है आपको, पचास वाली जो चीज़ है वो समझा देता हूँ। पचास क्या है, पचास यहाँ पे दोस्तों ये आप लोगों के पचास ज़िले हैं फिलहाल। कितने हैं पचास, जैसे नीम का थाना बना, कोटपुतली बहरोड बना, जैसे और भी बने, जालोर में कुछ बने हैं ना, जैसे डीडवाना कुचामन बना, तो पचास आप लोगों को भरनी पड़ेंगी पचास ज़िलों की, एक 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 दो दो तीन तीन ऐसे एक एक भर देना आप लोग। अपने ज़िले आसपास के ज़िलों की तो सौ पचास जितनी भर सको वो भर देना, और बाकी ज़िले सारे जो है ना, हर ज़िले से एक एक जगह भरनी पड़ेगी आप लोगों को। कितनी भरनी पड़ेगी, एक एक जगह। जैसे मान लो आपके पास का जिला अलवर था, आप लोगों ने भरतपुर की भर दी, करौली भर दी, आपने दौसा भर दिया, आप लोगों ने जयपुर भर दिया, ठीक है, आप लोगों ने और कोई पास का जिला भर दिया, फिर उसके बाद आपके ज़िले बच गए, मान लो पाँच ज़िलों में भर दिया आप लोगों ने सौ सौ दो दो सौ तीन तीन सौ ऐसे, फिर आपके बच गए पैंतालीस ज़िले। अब पैंतालीस ज़िलों में एक एक भर देना, जैसे भीलवाड़ा में भर दिया एक, और फिर जैसे गंगानगर में भर दिया एक, जैसे फिर जैसलमेर में भर दिया, बाड़मेर में भर दिया, ऐसे एक एक भर देना ऐसे। ये पचास करने हैं, ये पचास ज़िलों के पचास तो भरने ही पड़ेंगे, एक एक करके, एक एक करके सारे ज़िलों के एक एक भरने पड़ेंगे। बाकी आपका ज़िला है उसके आप लोग सारे भर दो, है ना, फिर दूसरा आपके पास का ज़िला उसके सारे भर दो, तब मिलेगी आप लोगों को पास की। अब ऐसा नहीं है कि अपने ज़िले में भी आप लोग कारस्तानी लगाओ या दिमाग ज़्यादा दौड़ाओ कि अपने ज़िले में भी कहो कि मेरे तो घर के पास ही चाहिए भाई साहब, जैसे निकल करके भग जाऊँ नौकरी करने, तो ऐसा नहीं होगा। अलवर के हो तो अलवर के सारे भर दो, ये मत देखो कि अलवर में मैं तो मेरा मेरी तहसील तो राजगढ़ है अलवर में, मैं तो राजगढ़ के ही भरूंगी। फिर अलवर के राजगढ़ में कोई जगह खाली नहीं मिली तो फिर आप लोगों को चूरू वाले राजगढ़ में भेज दिया, फिर रोते फिरोगे कि यार ये क्या हुआ। तो ध्यान दो मेरी बात को, मैं बड़ी गंभीरता से कहता हूँ और अलग ही वे में कहता हूँ। आप लोगों को अपना जो चॉइसेज है वो भरना है। सबसे पहले अपने ज़िले के सारे भर दो, फिर उसके पास का ज़िला देख लो, फिर उसके पास का ज़िला देख लो। ये नहीं है कि पहले तो भर दिया ज़िला आपका अलवर है, पहले अलवर का भर दिया और फिर भाई साहब चलेगा गंगानगर के सारे भरने, तो फिर भाई गंगानगर ही मिलेगा। इस बात का ध्यान रखो, गलतियाँ नहीं करनी है। पहले अपने ज़िले का भरना है साथियों, और फिर आप लोगों को दूसरे ज़िले, आसपास के ज़िले उनका भरना है, तब आप लोगों को पास का ज़िला मिल सकता है, आपका गृह ज़िला मिल सकता है। सोलह आने सच बात यह है। और ये जो पचास की जो बात है, इसका मतलब ये है जो पचास ज़िले हैं फ़िलहाल में, उनमें से हर में से एक एक भरना अनिवार्य है, हर ज़िले में से एक एक। ये नहीं है कि भाई आप लोगों ने पाँच ज़िलों में भर दिए और भाई छुट्टी, ठीक है, यानी कि हर ज़िले से एक एक तो भरना ही होगा, ठीक है, हर ज़िले से एक एक तो भरना ही होगा। और बाकी जो टीएसपी एरिया है उनमें से बीस विकल्प भरने अनिवार्य है टीएसपी एरिया में से। ये तो नॉन टीएसपी का था पचास वाला तो, और जो टीएसपी एरिया है उसमें से बीस भरने हैं, और फिर आप लोग ये भर करके उसको सबमिट कर दोगे तो आप लोगों को ये पास का जो ज़िला है वो मिल सकता है। ध्यान में आई मेरी बात, समझ में आई मेरी बात? दोबारा से बता देता हूँ विद इन वन मिनट। सबसे पहले अपना ज़िला, मेरा ज़िला जैसे अलवर है, अलवर में मैंने सारी भर दी, मान लो दो सौ जगह थी अलवर में खाली एन एम्स की, अलग अलग ब्लॉक में मैंने दो सौ भर दी। उसके बाद मैं जाऊंगा दूसरे ज़िले पे, भरतपुर जैसे मेरे पास में पड़ता है, मैं भरतपुर के मान लो एक सौ साठ जगह खाली थी मैंने एन एम्स की, मैंने भरतपुर की एक सौ साठ भर दी। फिर मैं जाऊंगा, मेरे पास जयपुर पड़ता है भाई, भाई साहब पास में, मैं जयपुर जाऊंगा, मान लो जयपुर में दो सौ पचास सीटें एन एम्स की खाली थी, दो सौ पचास सब सेंटर खाली थे, मैंने जयपुर के ढाई सौ भर दिए। फिर मैं जाऊँगा दौसा में, ठीक है, मैं दौसा में गया, दौसा में मैंने मान लो सत्तर जगह खाली थी, मैंने सत्तर भर दी। उसके बाद मैं जाऊंगा अपने करौली में, भाई मेरे पास का ही ज़िला पड़ता है, बाड़मेर से अच्छा है तो मैं करौली मिल जाए मेरे जो अलवर से, यहाँ पे मान लो तीन सौ सीटें थी, तीन सौ जगह खाली मैंने वो भर दी। उसके बाद मैं देखूंगा यार मेरे पास में कौन सा ज़िला पड़ रहा है, यार नीम का थाना ज़िला पड़ रहा है मेरे पास में, ठीक है, मैंने नीम का थाना भर दिया, उसकी मान लो बीस जगह खाली थी। फिर मैंने देखा कि यार कोटपूतली बहरोड भी मेरे पास में पड़ रहा है, तो मैंने वहाँ की जैसे चालीस सीटें थी, मैंने चालीस भर दिए। ऐसे भरना है, समझे। सबसे पहले जैसे इसको समझना है कि सबसे पहले कौन, आप, फिर आपका परिवार, फिर आपका गांव, फिर आपकी तहसील, फिर आपका ज़िला, ठीक है, इस तरीके से। यानी कि सबसे पहले अपना खुद का ज़िला, उसके सारे भर दो खाली, फिर आपके ज़िले के पास में कौन सा ज़िला पड़ता है उसका, फिर उसके पास में आसपास देखो अपने ज़िले के आसपास में कौन कौन से ज़िले लगते हैं, सीमाएं लगती हैं, पास पास कौन कौन सा ज़िला लगता है, उनके सारे भर दो। और एक एक जो है ना वो सारे ज़िलों में से भर दो, एक एक जो है वो सारे ज़िलों में से भर दो। ये पचास के पचास ज़िलों में भरने हैं, तो जितने ज़्यादा भरोगे ना उतना ज़्यादा बेनिफिट आपको होगा। मैं तो ये कह रहा हूँ कम से कम आप लोग दस से बारह ज़िलों के तो सारे भर दो, छोड़ो ही मत अपने आसपास के।
ठीक है, जैसे दस ज़िले आपके आसपास, अपना खुद का ज़िला, उसके बाद नौ दस और देख लो और ज़्यादा ही भर दो मैं तो कहूँगा, ठीक है, तो तब आप लोगों को पास का ज़िला मिल सकता है। ये एडिट नहीं होंगे, एक बार भर दिया तो चेक कर लेना सारी चीज़ें और उसके बाद सबमिट कर देना, और इसके बाद आप लोगों को पोस्टिंग मिलेगी इसी महीने में, अक्टूबर मतलब अक्टूबर, ठीक है। अब मैंने बता दिया है कैसे गृह जिला मिलेगा। पचास चॉइसेस तो भरनी है, वो अलग-अलग ज़िलों में से एक एक में से एक सेलेक्ट करनी है, बाकी अपने ज़िले की या और आसपास के ज़िलों की सारी भर देना यदि गृह जिला चाहिए तो। बात करें, गौर करें, ये है। और टीएसपी में से बीस भरनी है और ये ऑनलाइन भरना है, कागज़ों की किसी की ज़रूरत नहीं होगी। जैसे आप लोग ओटीपी वगैरह डालोगे सारी चीज़ें खुल करके आप लोगों के सामने आ जाएंगी, कोई कागजात की ज़रूरत नहीं है, कोई भागा दौड़ी की ज़रूरत नहीं है। चाहो तो मोबाइल से भी आप लोग कर सकते हो, क्या मोबाइल से भी कर सकते हो, ठीक है। कोई ज़रूरी नहीं है कि ये ई मित्र वाले के पास ही जाएं, ठीक है। लैपटॉप हो खुद का, बड़ा फ़ोन हो, सब पे एंड्रॉयड फ़ोन है, उनसे भी कर सकते हो आप लोग, ठीक है। तो ऐसे करोगे तो आप लोगों को फ़ायदा होगा, जल्दी भरे जाएंगे, बेहतर भरे जाएंगे। अट्ठारह तारीख लास्ट डेट है। और जिन एएनएम बहनों के हस्बैंड पति जो हैं सरकारी नौकरी में हैं, जो राजस्थान सरकार की हो, ये नहीं है भाई फौजी हैं, ये आईटीबीपी में है, एसएसबी में है, क्योंकि हमारे से सब जुड़े हैं, बहुत सारे फौजी भाइयों को से बात होती रहती है, जिनकी जो वाइफ्स हैं वो इनमें लगी हैं, एनएम्स बनी हैं, जीएनएम्स बनी हैं, किसी की फार्मासिस्ट बनी है, तो हमारी तो बात होती रहती है, तो वो मान्य नहीं होगा, ठीक है साथियों। तो ये फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।